Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं आपको ले चलती हूँ अपने गार्डन में और दिखाती हूँ आपको पान के बेनिफिट और उसके सारे बेनिफिट भी बताऊँगी और एक गुड न्यूज़ है वो भी आपको सुनाऊँगी। तो ये देख लीजिए, ये है पान का प्लांट और पान वैसे भी हर शुभ काम में पान का पहले ही आना अनिवार्य होता है। तो ये बहुत अच्छा प्लांट होता है। तो पान के पत्ते में बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। इसमें iodine, potassium, vitamin A, vitamin B one, vitamin B two और निकोटिनिक एसिड भी होता है बहुत ज़्यादा। Pan Ke Patte पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। इसमें पानी की मात्रा भी ज़्यादा होती है, कैलोरी बहुत कम होती है। वहीं Pan Ke Patte में फैट भी कम होता है, जिससे पान जो भी खाता है वो बहुत अच्छा होता है और ज़्यादा उसका मोटापा भी नहीं पड़ता है। बट पान को लिमिट में ही खाना चाहिए। तो ये देख लीजिए बेल कैसी अच्छी हो रही है। अब मैं इसमें ये भी बताऊंगी कि ये कैसे ग्रोथ कर रही है और मैं इसमें कौन सा fertilizer डालती हूँ, तो मैं अभी आपको इसके बारे में भी बताऊंगी। तो पान बहुत अच्छा होता है। अच्छा, खाली पेट पान के खाने के बहुत से फ़ायदे होते हैं, जिससे कि ये पाचन क्रिया भी सही रहती है अगर आप खाएंगे, बट ज़्यादा पान खाने के नुकसान भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अधिकांश लोग पान चबाने को बहुत ज़्यादा गलत आदत मानते हैं, बट ऐसा नहीं है। सच्चाई यही है कि पान स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, इसे आप खा सकते हैं। अच्छा, खाली पेट पान का पत्ता खाने से बहुत लाभ होता है, क्योंकि Pan Ke पत्तों में एंटी फंगल गुण होते हैं, जो मुंह में पनपने वाले बैक्टीरिया होते हैं ना, और जो दांत खराब होने लगते हैं, मसूड़े सूज जाते हैं, तो उन सब की परेशानी भी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ देख लीजिए, अब मैं इसमें कौन सा fertilizer डालती हूँ। तो मैं रात को चने जैसे भिगा देती हूँ, उसका सुबह मॉर्निंग में जो पानी निकलता है वो पानी मैं इसमें डालती हूँ। इससे पान की ग्रोथ अच्छी होती है, प्लांट के ये पत्तों में चमक अच्छी आती है और इसमें कोई फंगल अटैक वगैरह कुछ नहीं होता है। तो ये ज़बरदस्त fertilizer होता है। तो भीगे हुए चने का पानी आप जैसे हम सब लोग की जो इम्यूनिटी बढ़ाता है, ऐसे ही ये इम्यूनिटी बूस्ट प्लांट की भी करता है। दरअसल इसमें बेशुमार न्यूट्रिशन पाए जाते हैं जो आपके अंदर जैसे हम लोगों के अंदर जो बहुत ज़्यादा मजबूती पैदा करते हैं, ऐसे ही हमारे प्लांट के अंदर भी होते हैं। चने में carbohydrate, protein, fibre, calcium, magnesium, phosphorus, potassium, vitamin A, B, C, D बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। और पान का प्लांट लक्की भी होता है, तो आप इसे अपने घर में गमले में ज़रूर लगाएं। अच्छा, इसके खाने के इसे कोई अनलिमिट खाता है ना तो बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है। इससे क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है। कभी ब्लड प्रेशर लो होता है तो कभी हाई होता है, कभी हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती है तो कभी ज़्यादा हो जाती है, तो इससे बहुत ज़्यादा परेशानी आ सकती है। इसके अलावा पान ज़्यादा खाने से बॉडी का जो टेम्परेचर होता है ना, वो भी घटता बढ़ता रहता है, उससे ही प्रॉब्लम होती है। जो जैसे चक्कर वगैरह आना शुरू हो जाते हैं तो जो लोग पान ज़्यादा खाते हैं, ज़्यादा सेवन करते हैं, उनको थायराइड जो हार्मोन्स होते हैं ना, वो भी डिसबैलेंस हो जाते हैं। तो ठीक है फ्रेंड, अब मैं चलती हूँ, फिर आपके पास आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thanks for watching.